पूरा एपिसोड देखने के लिए सुनी ले वाब डाउनलोड करें प्राशान को इतना गहरा सद्मा लगाए कि किछी से बात तक नहीं कर रहा एमन श्याम को बहर से निकला था तो उसको जाते हुए किसने किसने जरूर जखाऊगा एक टीम एक्टिव करो पता लगाएं श्यायद कुई आसा मिले इससे में इस केस की थे ही डियक्शन पता चले खबरियों को एक्टिव करो सब हाँ बोल क्या बात है हाँ जित्या पुलिस तेरे घर भी आई थी क्या हाँ हाँ मैंने कहा था तुझे सुसाइड कर लेते हैं पर तू नहीं मुझे रोब दिया उते हैं तो गया अब हमारी बारी हमें पुलिस को सबकुछ सर्चेज बता देना चाहिए था बिल्कुल नहीं तू पुलिस को कुछ मत बताना वरना अपनी जिंदगी मौत से भी बततार जाएगी तो अब क्या करें कौन सी अच्छी कंडिशन है हमारी काम डाउन तू कुछ टोपेच थाप मत लेना मैं सोचता हो कुछ अपना मूँ बंद रखना ठीक है सर, हेमन्त की पोस्मॉटम रिपोर्ट के हिसाब से हेमन्त की मौत रात के साड़े नौ से साड़े दस बज़े की बीच दम घुटने के वज़े से हुई उसके बाद इसे चाकु मारा गया था सर उसके शरीर पे चोटके निशान दीए मार पीट के लगी कुछ महने पुराने है सर, शौकिंग बात तो यह है कि हमन्त के प्राइवेट पार्स पर डीप डूज़ेस फिलाल तो घाव भर गया है लेकिन डॉक्टर के कहना यह है कि कुछ महने पहले हमन्त के साथ फोस्ट अननचरल तो आता वो कह रहात है इस पच्चे के साथ एमन के प्रेंट्स को बलो साम यह आप क्या कह रहें रेप इमन ऐसा नहीं हो सकते जरूर आपको कोई खलत प्यमी होई है तरश जी कोई गलत प्यमी नहीं होई पोस्ट मॉंड़ रिपोर्ट में जो लिखा है वो फेक्ट है यह हमारे लिए भी शॉकिंग था और संस्टीब है इसलिए आप लोगों के यहां बुलाबर बात करना मुनासिब सकते का है नंत ने आप लोगों से कभी भी कुछ शियर किया तो कुछ बताया था सबार हम नहीं अगर बताया होता तो अगर आप अगर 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 मुझे तो अगर आप नहीं था तुम लोगों के वज़े से फास्या मैं यह बस अभी बच्चा मत बन माथे बड़ प्रिस्तॉल रखके नहीं बेजाता तुझे हमारे चकर में नहीं फासा तो सबजा ना हा तो तू तो वाबर आई एक है हम तीनों इस प्रॉब्लम में फसे यह एक दूसरे को ब्लेम करने सा अच्छा सोचो क्या करना है क्साश्च। कि बच्चा वाह प्रॉब्लम क्साश्ब्लम झाल झाल